तो आज हम दोग इस पार्ट सिखने वाले हैं इससे पहले मैंने एक पार्ट पढ़ाया अगर आपने देगा तो प्लीज आगे उसको देखिए आफ्टर यहां को देखना आज हम दोग एल्डर और ओल्डर की बीच में डिफरेंस क्या होता है इसके बार में सिखेंगे ठीक है मैं हमें ऐक इससे कंचवमक आप लिफवज करेंगे के अपने से बड़े के लिए अपने से बड़े के लिए इल्डर का यूज कि यहाता है ठीके अगर आप सबसे बड़ा हो तो एपना फैमली के लिए तो एक कहा होता है अपने से बड़ा के लिए नहीं करते हैं अपना फेमिली के लिए नहीं करता है तीनों के लिए यूभ और एलडर और आइटेश के लिए तो गलती हो जाएगा वहां पर सिर्ट क्या होगा ओल्डर सबसे बड़ा उल्डर होता है चली एक्जामपल देखते हैं कि इस थिया रहना है बड़ा के सेंस में होता है ढ़क्तर मेरा बड़ा है अपना प्र रिए होता है एल्ड का यृब्र ब्रहे वहाई into vector अपने खेंडी दॉब्र रढ़ित बोलना है क्या बोलना है एल्डर नहीं बोलना है एल्डर बोलना है या इस तरह से कुछ भी बोल सकते हो ठीक है आगे नेक्स्ट इग्जाम्पल देखिए लिए क्या जो हैं कितना पांच साल फाये बड़ा है थिक है अपना फेमिलीं यह यह पांच साल यहां बताया है व्याँ है अपने भाई से पांच साल बड़ा है तो लेकिन आपको मैं बता दू जहां पर समय का बहुत करवाई जाए जाहां पर आतरी जो नहीं करते हैं करना है समय का जहां भी जिक्र किया जाए तो बड़ा के सेंस में अपना फेमिली हो या दूसरा का फेमिली हो ओल्डर का यूज करेंगे और अपने भाईयों में सबसे बड़ा हूं सबसे बड़ा के लिए गलतियां पर क्या है अपना फेमिली में सबसे बड़ा के लिए सबसे पहली बात की ओल्डर के साथ कंपरेंटिव फॉर्म में क्या लगता है आपको याद रखना है कि कंपरेंटिव फॉर्म में एल्डर के साथ तू लगता है और ओल्डर के साथ देंट लगता है एक कंपरेंटिव फॉर्म में यहीं उस्ता एक्षा यह सही हुए तू नहीं लगेगा और पसक्त तू नहीं आता है ठीक है इस बिल्डिक अचा देखिए ये वस्तु के लिए युझ किया गया है डिस बिल्डिक को बीडिक बड़ा होता है उस बिल्डिक से यह बहुत बढ़ा है तो बढ़ा कोन वा जोन सभी बात है चाहे प्लेग्राउंड की बात किया है सबसे पुराना प्लेग्राउंड मैंने देखा है सबसे पुराना के लिए सबसे पुराना के लिए बस्तु के लिए होता है इसलिए नहीं को दिक्कत होता है कमेंट करो कमेंट का जवाब करेंगा चलो आज की इतना ही कल नेक्स्ट क्लास मिलते हैं चैनल को सबस्क्राइब लाइक और शेयर मोर और मोर ठीक है चलो टेक के